नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Suman Sharma Universe Connection से। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे। जो मैं हमेशा कहती हूँ खुश रहिए, तो आप सब खुश होंगे। आज हम जिस manifestation technique के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है pillow technique. जी हाँ, pillow technique. और इस technique का की सबसे अच्छी बात ये है कि आप अभी जो भी अगर कोई manifestation की technique अभी आप अप्लाई कर भी रहे हैं एट प्रेजेंट, आप अपनी विश को लेकर के कुछ टेक्निक्स आप कर रहे हैं, तो उसके साथ साथ ये आप कर सकते हैं बहुत आसानी से। कोई कंफ्यूजन नहीं रखिएगा, मैं स्टार्टिंग में ही बता रही हूँ कि आप ऐसे मत पूछिएगा कि हम ये ये टेक्निक्स कर रहे हैं तो क्या ये कर सकते हैं। बिल्कुल कर सकते हैं, बहुत आसानी से कर सकते हैं, बहुत आराम से कर सकते हैं। बल्कि ये आपके SUBCONSCIOUS माइंड को बहुत अच्छे से प्रोग्रामिंग करेगा एंड आपको बहुत हेल्प करेगा आपके विश को अचीव करने में। जो भी आप टेक्निक्स अभी आप बाकी के भी कर रहे हैं उनको भी बल्कि ये अच्छे से manifest करने में, विजुअलाइज करने में आपकी मदद करेगा। ठीक है, हमारा सबसे पहले यही होता है कि आप जो भी विजुअलाइज कर रहे हैं वो इतनी गहराई तक करिए कि वो आपके SUBCONSCIOUS माइंड में चला जाए, क्योंकि हमको पता है कि जो thoughts हमारे यूनिवर्स में जाएंगे वही वहाँ से ब्लेस होकर के वापस हमें मिलेंगे। ये गिव एंड टेक है, आपने जो दिया वही वो वापस आपको मिलेगा वहाँ से। ठीक है, लेकिन अगर आपके thoughts यहाँ से वहाँ पहुँचे ही नहीं तो कैसे होगा? इसीलिए हम आपको कहते हैं ना, इतनी गहराई से सोचो, negativity मत डालो, उसको SUBCONSCIOUS माइंड में जाने दो, उस थॉट को वहां तक जाने दो। ठीक है, तो यही गहराई ना इस pillow से, ये जो pillow technique मैं बताने जा रही हूँ आपको एक pillow pillow यूज़ करके, इस technique को यूज़ करने से होता क्या है कि हमारा SUBCONSCIOUS माइंड बहुत अच्छे से जो भी आप विश लिख करके, अभी मैं पूरा बताऊंगी आपको कि आप किस तरह से pillow से अपनी जो भी विश है उसको manifest करेंगे। ठीक है, तो वो ये pillow एक्चुअली कैसे हेल्प करेगा आपको। रात में जब हम सोते हैं सबसे ज़्यादा तकिए को ही, हमारा तकिया ही हमारा सिर के पास रहता है, राइट। जो भी हमारी सोच है, जो भी हम सोच रहे हैं, रात को हमें सपने भी आ रहे हैं तो भी वो तकिया अटैच्ड है हमसे, pillow अटैच्ड है हमसे। आपको मैं एक छोटी सी टिप भी दूंगी वीडियो के एंड में, प्लीज़ मेरी वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, स्किप मत करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट टिप है। जिनके घर में छोटे छोटे बच्चे हैं ना उनके लिए तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इवन आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस प्रॉब्लम से बहुत सारे लोग फेस करने लग जाते हैं। ये टिप मैं आपको लास्ट में बताती हूँ, पहले हम manifestation technique के बारे में बात कर लेते हैं पूरी तरह से। आपको क्या करना है, इस pillow को यूज़ करना है। ये pillow हमारे SUBCONSCIOUS माइंड के लेवल तक अटैच रहता है रात में जब हम सोते हैं। और ये बात हम सब अच्छे से जानते हैं कि आप रात को सोने से पहले अगर अपनी विश को बोल करके, अफर्म करके या फिर उसको चैंट करके सो रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपके माइंड में वो विश चल चली गई है। अब रात में वो SUBCONSCIOUS माइंड अपने आप एब्जॉर्ब कर लेगा आपके विश को। एंड एक बार SUBCONSCIOUS माइंड में आपकी विश पॉजिटिवली चली गई, आपने उसको छोड़ दिया, तो उसको मैनिफेस्ट होना ही होना है, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको एक प्लेन पेपर लेके आना है। प्लेन पेपर मतलब आप कॉपी का भी पेपर फाड़ के ला सकते हैं, ठीक है। बस उस पेपर पे कुछ नहीं लिखा होना चाहिए, कोई से भी कलर का हो सकता है, कोई इशू नहीं है। आप प्लेन वाइट ले लीजिए, वाइट तो हर घर में होता है, राइट। आप एक पेपर ले लीजिए प्लेन, आपकी जो भी विश है जिसको लेके आप हंड्रेड परसेंट श्योर हैं कि आपको वो चाहिए, कंफ्यूजन मत रखिएगा। बहुत से लोग हैं जो विश लिखते लिखते दो तीन दिन के बाद बोलते हैं कि हम चेंज कर लें। आप इस तरह से करके ना किसी भी विश को मैनिफेस्ट नहीं कर सकते। पहले आप श्योर हो जाओ, आपको अपने गोल पे श्योर होना है, आपको अचीव क्या करना है, किस चीज़ के लिए आप manifest करने जा रहे हो, ठीक है। आप जिस चीज़ को लेके निश्चित हो गए, प्रॉपर आपने एक पूरा डिटर्मिन्ड हो आप अपने गोल को, अपने विश को लेकर के, उस विश को अब आपको उस पेपर में लिखना है। कैसे लिखना है मैं बता देती हूँ। आपको अपनी विश को प्रेजेंट टेंस में लिखना है। प्रेजेंट टेंस मतलब आपको ये फील करना है कि वो चीज़ ऑलरेडी आपके पास है, ठीक है। अच्छा, ये जो हम फील करते हैं ना, जो हम कहते हैं कि आपको ऑलरेडी फील करना है, बहुत से लोगों के पॉइंट्स आते हैं जो चीज़ हमें मिली ही नहीं उसके लिए हम ऑलरेडी कैसे हम ग्रेटफुल हो जाएं, कैसे हम फील करें, कैसे विजुअलाइज करें कि वो हमें पहले से मिल गई है, ठीक है, और क्यों फील करें, ये जो सवाल है इसका अभी मैं थोड़ी देर में एक और वीडियो अपलोड करूंगी, उसमें आप देखिएगा। इसमें सिर्फ manifestation technique pillow से जो होने वाली है उसके बारे में बात करने वाली हूँ मैं, ठीक है। आपको प्रेजेंट टेंस में उस पेपर पे अपनी विश लिखनी है। सपोज आप लिख रहे हैं कि मेरी शादी हो जाए जल्दी से, कोई स्पेसिफिक पर्सन का नाम है, तो आप लिखिए I am very happy. Emotions हमेशा डालिए, ग्रेटफुलनेस हमेशा डालिए, दो चीज़ें तो बिल्कुल रहनी ही चाहिए। I am very happy that I have got married to name of that specific, specific person, ठीक है, वो लिखिए। इसके बाद नीचे लिखिए thank you universe, thank you universe, thank you universe. या अगर आप कोई देवी देवता को मानते हैं जिनसे आप अटैच्ड हैं, माता रानी, भगवान जी, जो भी, आप उनको भी लिख सकते हैं thank you Mata Rani, thank you जो भी भगवान गॉड, आप वो लिख सकते हैं, ठीक है। ये तीन बार आपने ग्रैटिट्यूड भी एक्सप्रेस कर दिया, स्टार्टिंग में आपने इमोशंस भी डाल दिए हैप्पीनेस वाले, इसके बाद आपने बीच में आपका कंटेंट आ गया जो है आपका प्रेजेंट टेंस में आपकी विश का दो तीन लाइन जितने में भी लिखनी है। अब ये जो technique है ये प्लीज़ आप एक विश के लिए कीजिए, बहुत सारे मल्टीपल विशेज़ नहीं डालने हैं एक साथ। ये हमारा दिमाग ही है, आप एक साथ सारी चीज़ें डाल दोगे ना वो भी कंफ्यूज हो जाएगा किसको रखना है, किसको निकालना है, किसको क्या करना है, ओके। और मान लो कि कोई अगर चा-, आपने चार पांच विशेज़ एक साथ लिख दी, इसमें अगर किसी विश को बहुत देर में मैनिफेस्ट होना है, उसका टाइम लेट कर रखा है, ठीक है, तो वो तो फिर सारी विशेज़ को ही लेट हो जाएंगी ना उसमें, उस चिट, वो चिट के अकॉर्डिंग चलने लगेगी। तो इट्स बेस्ट आप एक, एक विश को लिख दीजिए अभी, और ये आपको ये technique कंटिन्यू करना है ट्वेंटी वन डेज़ के लिए, ठीक है।
अब सुनिए, आपने जब वो पेपर पे अपना पहले इमोशन लिख दिया आई एम वेरी हैप्पी, उसके बाद आपने वो लाइन लिख दी कि I am, I have been married to so and so person and I am living very happy, ठीक है, ये लाइन लिख दी, या I have got money, I have got job and so and so company, जो भी आपकी लाइन है, मुझे नौकरी मिल गई है, मुझे जॉब मिल गया है, मुझे मेरी शादी हो गई है सो एंड सो पर्सन से, या फिर म-, अ, मेरा, अ, लवर वापस आ गया है, हमारी कम्युनिकेशन स्टेबल हो गई है। आप इस तरीके से जो फ्रेज़ आपने बनाना है प्रेजेंट टेंस में अपनी विश को लेकर के, वो आप खुद बनाइए और अपने दिल से बनाइए, ठीक है। आप लोग मुझसे पूछते हैं, मैं ठीक है आइडिया तो दे देती हूँ, लेकिन मेरा ये मानना है कि आप ना अपने दिल से निकालो, आपको जो चीज़ मिली है उसके लिए आप क्या सोचते हो, आपको क्या लगता है, आपको क्या लिखना चाहिए। और ठीक है, अगर आपको वर्ड्स में प्रॉब्लम आ रहे हैं कि हम क्या वर्ड्स वहाँ पे पुट करें, उसके लिए आप मेरे को इंस्टा पे आप जो भी है अपने मैसेजेस डाल देना अपने विश को लेकर के, मैं वहीं पे इंस्टेंट रिप्लाई देती हूँ। मैं आप लोगों को बहुत कम बार ही होता है कि थोड़ी देर हो जाती है, नहीं तो मैं तुरंत ही रिप्लाई दे देती हूँ आप लोगों को। मुझे पता है आप लोग सब अपने विशेज़ को लेके बहुत परेशान होते हो, सबको है कि बस एकदम से जल्दी से जल्दी हो जाए, और मेरी भी यही दुआ है आप लोगों के लिए कि जो भी मैं manifestation technique बता रही हूँ, भगवान बस जल्दी से आप लोगों को फटाफट से, जितने लोग भी यहाँ पे वीडियोस देखते हैं मेरी या मेरी manifestation टेक्निक्स यूज़ कर रहे हैं, उनकी विशेष जल्दी से जल्दी पूरी हो जाए, जिसको जो भी चाहिए उसको अच्छे से मिल जाए, पॉजिटिवली मिल जाए, एंड आप लोग सब खुश रहो, हैप्पी रहो। बस मैं तो, मेरी यही दुआ है आप लोगों के लिए हमेशा। तो ये हो गया, आपने अब उस पेपर पे लिख लिया, पूरी कंप्लीट हो गई, आई एम हैप्पी अपना फ्रेज लिख दिया, उसके बाद thank you thank you thank you universe या thank you thank you thank you God आपने लिख दिया। अब क्या करना है, उस पेपर को आप फोल्ड कर लो, फोल्ड नहीं भी करना है तो नॉर्मल आप उसको ऐसे ही रहने दो स्ट्रेट, ठीक है। अब आप ना उस पेपर को क्या करो, इस Pillow के अंदर, हर Pillow में कवर्स होते हैं, सबको पता है कवर तो हर Pillow में लगे हुए होते हैं, राइट। कवर के अंदर उसको पेपर को डाल के आप रात में सो जाओ उस पर, ठीक है। अच्छा, सोने से पहले आप एक काम कर सकते हो, Pillow में डालने से पहले भी, कि आप उस पेपर को डालने से पहले ही ना अपनी विश को जितनी बार भी, मतलब बहुत ज़्यादा बार मैं परेशान करने के लिए नहीं बोलूँगी, आप इरिटेट हो जाओगे, ठीक है। तो आपको जितनी बार लगता है ना, 1 2 3 4 5, जितनी बार भी उसको थोड़ा सा ना पढ़ लेना, सो दैट आपको खुशी मिल जाए, थोड़ा खुशी फील कर लेना उसको पढ़ के, ओके। अब आपने पढ़ लिया उसको, पढ़ने के बाद उसको अपने Pillow में रख दो, रख के आराम से उस पर सो जाओ आप, ठीक है। आप सो जाओ और ये काम आपने 21 डेज़ तक करना है। अब क्या करना है, मॉर्निंग में आप उसको उठ करके Pillow के अंदर से, अगर आपको लगता है कि मेरा Pillow सेफ है, कोई उसको जैसे कवर हम के, जो होता क्या है कि हम तो चले गए मॉर्निंग में, पीछे से कवर निकाल के वॉश हो, हो रहा है या कुछ कोई कर रहा है वॉश, तो वो उस पर्ची को देख ना ले, आपको भी अच्छा नहीं लगेगा। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि वो वहाँ, अगर आप अकेले रहते हो तब तो अलग बात है, अगर आपको लगता है कि मैं मॉर्निंग में जा रहा हूँ बाहर और ये कोई वॉश करेगा तो वो निकाल लेगा, चिट निकाल लेगा, तो आप मॉर्निंग में उस चिट को निकाल के आप उसको फोल्ड करके अपने पास रख सकते हो, ठीक है, या कहीं सेफ जगह रख दो जहाँ पे कोई ना देखे उसे। फिर आप रात में फिर से अगली रात फिर से आप वैसे ही उसको निकाल करके आप पढ़ लीजिए, पढ़ने के बाद आप उसको अंदर डाल दीजिए। और अगर आपको लगता है कि नहीं आपका Pillow कोई अभी मतलब नहीं कोई निकालने वाला है, या आप बिल्कुल जो Pillow के अंदर कवर के अंदर भी जो मेन Pillow होता है उसके अंदर आप किसी तरह डाल सकते हो। अब ये नहीं है कि आप पूरा Pillow ही काट देना, ठीक है, साइड से थोड़ा बहुत खोल करके अंदर डाल के उसको स्टिच कर दो, ताकि फिर वो ना वो होता ही नहीं कि Pillow फिर Pillow का कवर ही वॉश होता है, Pillow कोई नहीं वॉश करता, ठीक है। आप तो वो कर लेना, उससे क्या होगा वो उसके अंदर सेफ पड़ा हुआ है, आपको भी टेंशन नहीं रहेगी कि मॉर्निंग में उठ के मुझे अब इसको निकालना है, कभी भूल गए तो फिर आप टेंशन में आ जाओगे कि यार वो तो उसी में रह गया मेरा, ठीक है। अब मैं चाहती नहीं कि आप उसके साथ ना thoughts अपने लेकर के घूम रहे हो। आप मॉर्निंग में उठे, मॉर्निंग में उठने के बाद भूल गए, अपना उठो, अपना काम करो, लेट गो करो, अपना जाओ, जो भी काम कर रहे हो, जो एक्टिविटी है आप उसमें बिजी हो जाओ। रात में आप Pillow पे सोने आए हो, दोबारा अगर आपने जब स्टिच कर दिया, आप नहीं निकालना चाहते, निकालना ही नहीं है फिर, फिर बस आपको अपना एक बार विजुअलाइज कर लेना है, बाकी जो टेक्निक्स आपके चल रहे हैं उनको चलने दो, आप उस पर सोते जाओ बस। आपने एक बार का कर लिया अच्छे से दिल से, वो अपना काम वहीं करना शुरू कर देगा। बस Pillow अपना रखना, ये नहीं है कि आपका वो Pillow कोई और यूज़ करने लग गया, आप किसी और का Pillow यूज़ करने लग गए, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप बड़े पर्टिकुलर पर्टिकुलर रहना है इस मामले में। अगर ऐसा कुछ है कि पिलोज चेंज हो रहे हैं इधर से उधर, फैमिली जब बड़ी होती है होता है ये इसका Pillow उसके पास, उसका Pillow उसके पास, तो उस टाइम पे फिर आप चट Pillow के अंदर नहीं डालोगे, आप फिर मॉर्निंग में उठ के चट अपने पास रखो, रात को सोते समय वापस जाओ और फिर उसके अंदर आप डालो। अब मैंने बहुत अच्छे से क्लियरली एक्सप्लेन कर दिया उस पर्ची का आपने करना कैसे है, ठीक है। अब जो मैं एक छोटी सी टिप बताने जा रही थी वो ये है कि जब आपको कभी होता है कि हमें बहुत बुरे बुरे सपने आने लग जाते हैं, ठीक है, हम समझ नहीं पाते कि हमें ऐसे सपने आ क्यों रहे हैं, तो उस टाइम या फिर रात में भी कई दफ़ा एकदम से सपना आया और बहुत हम परेशान हो जाते हैं, फिर नींद ही नहीं आती कई देर तक हमें। उसमें आपको क्या करना है, आपको अपने Pillow पे सिंपल सा एक ओम बनाना है अपने फिंगर से, कुछ भी कलर ये नहीं है कि किसी इंक में डुबा के बनाना, सिंपल आपको ये आपने Pillow लिया, Pillow के ऊपर आपने ओम बनाया, ऐसे करके आपको ओम अपने हाथ से बनाना है, सबको आता है, ठीक है। आपने ओम बनाया, ओम बनाने के बाद आप उसको रख के और चुपचाप सो जाइए, ठीक है। फिर वो आपको जो भी आप बैड ड्रीम्स आ रहे हैं, गलत ख्याल आ रहे हैं, या फिर आपको नींद नहीं आ रही है, अगर नींद की भी प्रॉब्लम है ना, तो भी आप ये करेंगे ना, रोज़ाना ये करके सोइए, बल्कि <clears throat> आप सोने से पहले हमेशा अपने Pillow पे ओम बना के सोइए। इससे क्या होता है कि आप जो नेगेटिव एनर्जीज की वजह से परेशान होते हैं, रात में नींद नहीं आती या फिर कोई बैड ड्रीम्स आते हैं, गलत ख्याल आते हैं, वो धीरे धीरे आप देखेंगे कि बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। आपको, आप आंखें बंद करोगे और जब आंखें खोलो खोलोगे ना तो सवेरा हो चुका होगा। रात में कोई सपना, कोई बुरे ख्याल की वजह से आपकी नींद टूटना बिल्कुल बंद हो जाएगी धीरे धीरे। आप ये करके देखो। इवन बच्चे रात में उठ के जो बच्चे छोटे छोटे होते हैं रात में एकदम से रोना शुरू कर देते हैं, आप उनके Pillow पे भी ये करो कि उन किसी आ, कोई भी घर का मेंबर सो रहा है, अगर जिसको प्रॉब्लम है नींद की, उसको भी यही बताओ कि वो अपने Pillow पे हमेशा सोने से पहले ओम बनाए और फिर सोए। आप देखोगे ये ना बहुत बहुत मैजिकल है। धीरे धीरे इतने अच्छे इम्प्रूवमेंट्स आपको नज़र आएंगे इस ओम बना के सोने से कि आप सोच ही नहीं सकते। मतलब वो ये पॉजिटिव एनर्जीज अट्रैक्ट करती ही करती हैं, प्लस आपको ना पीस एंड काम देगी आपके माइंड को, बहुत शांति मिलेगी आपको, बहुत ज़्यादा शांति। हम सबको पता है ओम कितना पावरफुल, ये वर्ड ही अपने आप में पावर है ओम, ठीक है। आप इसको लिख करके, यही मेरा एक छोटा सा टिप है ओम के लिए कि आप इसको लिखना शुरू करें अपने Pillow पे सोने से पहले। आप खुद धीरे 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 आपको खुद चेंजेस नज़र आने लगेंगे, ठीक है। एंड ये हो गया pillow manifestation technique. आपको वो स्लिप लेनी है, उस पर अपने सारे विशेज़ लिख, सारे नहीं सॉरी वन विश लिखना है, हैप्पीनेस पहले अपनी विश लिखनी है प्रेजेंट टेंस में, उसके बाद ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस करना है, thank you thank you thank you. उस चिट को आपको Pillow के कवर के अंदर रख के सो जाना है, ओके। एंड सोने के बाद मॉर्निंग जब आप उठते हो, अगर आप सिक्योर नहीं है वहाँ पे पर्ची, आप पर्ची अपने पास रख सकते हैं, वापस से आपने वैसे ही रखना है रात को। और पर्ची रखने से पहले आप एक बार पढ़ लीजिए। अगर आपने परमानेंटली पर्ची अंदर किसी तरह से डाल दी है Pillow में सेफली, तो फिर कोई बात नहीं, आप अपनी विश को याद करके प्रेजेंट टेंस में जो भी आपने लिखा था उसको याद करके विजुअलाइज करके आप चुपचाप सो जाइए। कोई ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, कोई बहुत ज़्यादा इसमें कोई technique नहीं है, सिंपल सा है, एक चिट लिखनी है, अपने Pillow में रखना है, विजुअलाइज करना है, सो जाना है, चैंट करना है, सो जाना है, बस, ठीक है। मॉर्निंग उठना है, अगर Pillow में सेफ है छोड़ दीजिए, नहीं सेफ है उठा के पर्ची अपने पास रख लीजिए, हो गया काम खत्म। ये आपने 21 डेज़ करना है। 21 डेज़ के बाद आप इसको छोड़ देंगे, भूल जाएंगे, ख़त्म कर देंगे, ठीक है। अब आप पूछेंगे कि 21 डेज़ के बाद इस पर्ची का क्या करना है। आप इस पर्ची को कहीं भी रख सकते हैं, कहीं भी रख के भूल जाइए इसको, ठीक है। जहाँ पे ये सेफ हो, कोई देखे ना, वहाँ पे आप रख के इसको भूल जाइए। आपके दिमाग से ये बात ही निकाल दीजिए कि मैंने कोई मैंने pillow technique अप्लाई की थी। इसलिए बोल रही हूँ कि आपने एक बार लेट गो कर दिया, वो चीज़ चली गई, तो आप उसको manifest होने में ना खुद ही हेल्प करोगे। मेरे पास नहीं आओगे कि हमने वो technique की थी वो हुआ नहीं, ठीक है। technique नहीं होते सफल, manifest नहीं होते आप लोगों की वजह से, क्योंकि आप लोग thoughts छोड़ ही नहीं रहे हो, negativity छोड़ ही नहीं रहे हो। मैं वीडियोस बना रही हूँ, आप लोगों को समझा रही हूँ, नेगेटिव मत सोचो, मत सोचो, फिर भी आप लोग पता नहीं क्यों नहीं छोड़ते thoughts को। तो प्लीज़ अब आपके thoughts, आपकी विशेज़ ना आपके हाथों में है। आप खुद, हम सिर्फ आपको technique बता सकते हैं, प्रॉपर तरीके से बता सकते हैं कि आप कैसे करोगे। टेक्निक्स में कोई इशू है आप हमारे पास दस बार लिखो, ठीक है, हम आपको हर चीज़ समझाएंगे कि आप ऐसे करो, ऐसे करो, वैसे करो, जैसे भी, लेकिन thoughts छोड़ना आपको है प्लीज़। तो प्लीज़ ये काम आप करो, आप अपने thoughts को लेट गो करो, पॉजिटिव रहो, खुश रहो। मैं हमेशा कहती हूँ खुश रहो, खुश रहो, खुश रहो, खुश रहो, सब कुछ अट्रैक्ट कर लोगे खुश होकर के। चलो, all the best and do this pillow technique.